Hello viewers, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the teacher exam में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो दोस्तों बात करेंगे एक और phd admission के बारे में जिसका notification आ रहा है एक Central University की तरफ से, जहां पे हम जानेंगे कैसे अप्लाई करना है, नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, मिनिमम क्वालिफिकेशन और एडमिशन सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो चलेंगे दोस्तों इसके ऑफिशियल notification पे, उससे पहले हम देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी जो University है एक Central University यानी केंद्रीय विश्वविद्यालय, जिसे नैक का ए ग्रेड प्राप्त है, काफ़ी बेहतरीन University है। एलिजिबिलिटी यहाँ पे अगर आप रखते हैं तो जरूर आवेदन कीजिएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें सब्जेक्ट की तो आपको यहाँ पे 38 सब्जेक्ट देखने को मिल जाएंगी, जिनमें आप यहाँ पे 124 सीट के लिए आवेदन कर सकते हैं। सेशन की बात करें तो यहाँ पे आपका 22-23 सेशन रहेगा। और अगर हम बात करें कुछ आपकी एलिजिबिलिटीज़ के बारे में तो यहाँ पे अगर आप नेट क्वालिफाई नहीं तब भी आवेदन कर सकते हैं। New PhD application form है आपका, फेलोशिप फॉर ऑल है, यानी जो भी कैंडिडेट सिलेक्ट होंगे यहाँ पे सभी कैंडिडेट्स को फेलोशिप मिलने वाली है। इसके अलावा यहाँ पे इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रखा गया उसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, phd करने में इंटरेस्टेड हैं एक Central University से, तो ये आपके लिए एक बहुत बेहतरीन फॉर्म है, यहाँ पे आप जरूर आवेदन कीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे डायरेक्ट एडमिशन आपका हो जाएगा, यानी यहाँ पे आपको सिर्फ इंटरव्यू देना रहेगा और यहाँ पे आप सिलेक्ट हो सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे Video के लास्ट में हम डिस्कस करेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है और यहाँ पे notification कैसे डाउनलोड करना है। इन सारे पॉइंट्स के बारे में आगे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो हम चलेंगे दोस्तों इसके ऑफिशियल notification पे। उससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दोस्तों जरूर प्रेस कीजिए। ये दोस्तों हमारा यूट्यूब चैनल, आप इसे यहाँ से सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहाँ पे आपको लेटेस्ट phd के Admission notification, चाहे वो Central University का हो, स्टेट University का हो या फिर किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट का हो, या फिर यहाँ पे दोस्तों आपकी जो असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी है या UGC NET से संबंधित जो भी latest news हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। साथ यहाँ पे आपको phd के फेलोशिप हैं या फिर जो अदर फेलोशिप हैं उससे संबंधित यहाँ पे जानकारी आपको देखने को मिलती है। तो अगर आप इनसे संबंधित जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और यहाँ पे हम चलेंगे दोस्तों इसके notification पे, बात करेंगे आपकी University के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी University है Central University of Punjab की तरफ से आवेदन पत्र मांगे गए हैं, जो कि एक बहुत बेहतरीन University है। एलिजिबिलिटी रखते हैं तो जरूर आवेदन कीजिएगा। ये दोस्तों इसका एडवर्टीजमेंट है, जहाँ पे हम बात करें इसके सेशन की तो 22-23 सेशन रहेगा, जनवरी फेब आपका ये सेशन रहने वाला है, जिसमें यहाँ पे 23 के लिए आवेदन पत्र मांगे गए हैं। अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट की तो यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म थर्ड फरवरी 2023 से स्टार्ट हुआ है। लास्ट डेट इसकी 15 फेब 2023 है, उससे पहले एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर दीजिएगा। इसके साथ यहाँ पे दोस्तों हम इसके दूसरे ई प्रोस्पेक्टस पे चलेंगे, जहाँ पे एलिजिबिलिटी, एडमिशन सिलेक्शन प्रोसीजर और यहाँ पे सीट्स के बारे में जानकारी दी गई है। लेकिन उससे पहले एक आपसे और भी रिक्वेस्ट है कि Video को फुल वॉच कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। तो यहाँ पे अगर आप स्किप करेंगे तो हो सकता है कि जब अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरें तो उसमें आपको प्रॉब्लम देखने को मिले, इसलिए Video को फुल वॉच कीजिएगा। तो यहाँ पे ये आपकी Central University है और ये इसका प्रोस्पेक्टस है, ए ग्रेड प्राप्त University को। अगर हम बात करें इसकी N I R F ranking 2022 की तो 81 इसकी N I R F ranking है। इसके अलावा यहाँ पे हम नीचे आएंगे तो अगर आप इसे भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मेरे Telegram चैनल डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नीचे चलेंगे, आप यहाँ पे अगर रीड करना चाहें तो विजन और मिशन यूनिवर्सिटीज़ के दिए गए हैं, आप उन्हें रीड कर सकते हैं। ये यहाँ पे दोस्तों आपकी जो सीट्स एंड सब्जेक्ट्स मेंशन की गई हैं, जहाँ पे आपकी ये एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन उस सब्जेक्ट के मेंशन किए गए हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा पे आपके प्रोग्राम्स यहाँ पे यानी सब्जेक्ट्स मेंशन की गई हैं, ये उस सीट सब्जेक्ट में कितनी टोटल सीट्स हैं वो यहाँ पे मेंशन की गई हैं।
अगर हम बात करें पहले आपकी एलिजिबिलिटी की, तो दोस्तों यहाँ पे एलिजिबिलिटी में आपके पास मास्टर डिग्री में 55% मार्क्स होने चाहिए। अगर आप S C, S T, O B C के नॉन क्रीमी लेयर या फिर डिफरेंट अबल कैंडिडेट्स हैं या पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से आते हैं, तो अगर आपके पास 50% मार्क्स हैं मास्टर डिग्री में कंसर्न सब्जेक्ट से, तो यहाँ पे आप एलिजिबल हैं। इसके साथ यहाँ पे आवेदन करने के लिए आपके पास कुछ अन्य और क्वालिफिकेशंस चाहिए जो कि कंपलसरी हैं। अगर वो आपके पास हैं तभी आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दोस्तों आपकी जो सब्जेक्ट्स हैं उसमें टोटल सीट्स हैं उन्हें देख लेंगे। बाकी यहाँ पे आगे हम पॉइंट्स जो मेंशन किए गए उन्हें हम देखेंगे। तो बाकी यहाँ पे आप जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसकी एलाइड सब्जेक्ट्स हैं, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। एलाइड सब्जेक्ट की जो लिस्ट है University ने इसी कॉलम में मेंशन कर दी है। तो यहाँ पे केमिस्ट्री में आपकी पाँच सीट हैं, बायो इन्फॉर्मेटिक्स में और यहाँ पे आपकी थ्योरेटिकल एंड कंप्यूटेशनल केमिस्ट्री में, कंप्यूटेशनल फिजिक्स में यहाँ पे आपकी चार सीट्स हैं। मैथमेटिक्स की बात करें तो पाँच, स्टैटिस्टिक्स में आपके यहाँ पे दो सीट्स हैं, फिजिक्स में यहाँ पे आपकी दो हैं, बॉटनी में यहाँ पे आपकी पाँच सीट हैं, जूलॉजी में यहाँ पे आपकी चार हैं, बायोकेमिस्ट्री में आपके यहाँ पे पाँच हैं, माइक्रोबायोलॉजी में चार हैं। अगर हम बात करें एग्री बिजनेस की आपकी दो सीट्स हैं, फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी में दो सीट्स हैं, education की पाँच हैं, फिजिकल education की तीन हैं, कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की एक सीट है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें आपकी एनवायरमेंटल साइंस की तो आपके यहाँ पे तीन सीट्स हैं, जियोलॉजी में आपके यहाँ पे चार हैं, जियोग्राफी में आपकी चार हैं, ह्यूमन जेनेटिक्स में और मॉलिकुलर मेडिसिन में आपकी पाँच हैं। और यहाँ पे अगर हम बात करें आपकी मेडिसिनल केमिस्ट्री की तो यहाँ पे आपकी कोई सीट नहीं है। फार्मास्यूटिकल साइंस में भी यहाँ पे आपकी कोई सीट नहीं है। फार्माकोलॉजी में आपकी तीन सीट्स हैं, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में यहाँ पे आपकी दो हैं, mass communication and media studies में आपके यहाँ पे एक सीट है, पॉलिटिकल साइंस की आपकी चार सीट हैं, इंग्लिश की यहाँ पे चार हैं, hindi की दो हैं, पंजाबी की छः हैं और परफॉर्मिंग आर्ट थिएटर या फिर आपकी जो ड्रामा है उसमें आपकी चार सीट हैं। म्यूजिक की बात करें तो पाँच हैं, लॉ में आपकी पाँच है, कॉमर्स में यहाँ पे आपकी एक है, इकोनॉमिक्स में आपकी छः हैं और हिस्ट्री में यहाँ पे आपकी पाँच सीट्स हैं, सोशोलॉजी में आपकी सात सीट हैं। अगर हम बात करें आपकी यहाँ पे साइकोलॉजी की तो दोस्तों आप यहाँ पे चार सीट्स के लिए आवेदन कर सकते हैं। टोटल एक सौ चौबीस सीट्स हैं। आपकी जो स्पेशलाइजेशन है उस साइड में मेंशन किए गए तो आप इन्हें चेक कर सकते हैं। सब्जेक्ट और एलिजिबिलिटी दोस्तों ये मैंने पहले ही आपको बता दी, तो यहाँ से आप इसे चेक कर पाएंगे। इसके अलावा पे दोस्तों अगर हम बात करें इसके अन्य कंपलसरी क्वालिफिकेशन की तो यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो ये दोस्तों आपके यहाँ पे अन्य कंपलसरी क्वालिफिकेशन मेंशन की गई है, जैसे कि यहाँ पे आपने क्वालिफाई किया हो UGC से S I R, S R B का नेट या फिर जे आर एफ क्वालिफाई हो या फिर GATE, G P A T, D B T, V E T, JEST या फिर यहाँ पे आप आ, आपके पास आर जी एन एफ है या फिर आपके पास E M A N F है या फिर आपके पास एन एफ एस सी है। तो ये दोस्तों यहाँ पे बेसिकली बताया कि कोई एग्ज़ाम आपने क्वालिफाई किया हो या फिर आपके पास फेलोशिप है तभी यहाँ पे आप आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे आप देखेंगे ये बताया गया कि जो कैंडिडेट्स यहाँ पे ये कोई आपके पास फेलोशिप है इन कैंडिडेट्स को सिर्फ इंटरव्यू देना है और यहाँ पे आप सिलेक्ट हो सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जिन सब्जेक्ट्स में जैसे कि यहाँ पे फार्मास्यूटिकल साइंस हुआ, कंप्यूटर साइंस हुआ, टेक्नोलॉजी हुआ या फिर फार्माकोलॉजी हुआ, इनमें आपका नेट कंडक्ट नहीं कराया जाता है, तो इसमें आपने जी पी ए टी, गेट ये कोई एग्ज़ाम क्वालिफाई किया हो, लेकिन जो ये एग्ज़ाम है वो आपने यहाँ पे चार साल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, यानी चार साल के अभी लेटेस्ट होने चाहिए। तो ये यहाँ पे पॉइंट मेंशन किया गया, तो आप इसे यहाँ से चेक कर पाएंगे। ये यहाँ पे बताया गया कि आपका जो एग्ज़ाम है वो फोर ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब कम ही होना चाहिए। तो यहाँ पे आप एलिजिबल हैं, आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे जो भी कैंडिडेट सिलेक्ट होंगे सभी कैंडिडेट्स को मिले फेलोशिप मिलेगी और यहाँ पे इन सभी कैंडिडेट्स को इंटरव्यू में अपेयर होना है।
अब यहाँ पे D S T inspire fellowship है, आप भी आवेदन कर सकते हैं। और इसके साथ यहाँ पे अगर हम बात करें कि मैंने वहाँ पे एक थंबनेल में पॉइंट मेंशन किया है कि नेट नॉट मैंडेटरी, तो यहाँ पे नेट तो नहीं मैंडेटरी है। यहाँ पे बताया गया है कि there is a no NET but having financial assistance. तो यहाँ पे अगर आपके पास नेट नहीं है लेकिन यहाँ पे आपके पास फाइनेंशियल असिस्टेंस होना चाहिए किसी एक्सटर्नल एजेंसी का, तभी यहाँ पे आप आवेदन कर पाएंगे और यहाँ पे आप phd कर सकते हैं। तो नेट नहीं है लेकिन अगर आपके पास फाइनेंशियल असिस्टेंस है किसी एक्सटर्नल एजेंसी का तो यहाँ पे आप आवेदन कर दीजिएगा और phd कर सकते हैं। इसके यहाँ पे जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा वो इन्हीं कैंडिडेट्स के लिए कंडक्ट कराया जाएगा जिनके पास नेट नहीं है और कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस है जो कि एक्सटर्नल एजेंसी दे रही है, तो इन्हीं कैंडिडेट्स के लिए एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। बाकी यहाँ पे जो ये ऊपर कैंडिडेट्स दिए गए हैं, अगर आपके पास कोई फेलोशिप है, नेट क्वालिफाई है, जेआरएफ क्वालिफाई है, तो यहाँ पे आपको एग्जाम देने से छूट मिलेगी, आपको डायरेक्ट इंटरव्यू में अपेयर होना है। आई होप कि ये आपको जो एडमिशन सिलेक्शन प्रक्रिया है वो समझ आ गई होगी। इसके नाम पे हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो आपके अन्य पॉइंट्स दिए गए उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ये यहाँ पे आपकी जो एडमिशन सिलेक्शन प्रोसीजर है, कैसे यहाँ पे आपके नंबर ऐड किए जाएंगे, यानी फाइनल मेरिट आपकी कैसे तैयार की जाएगी, तो यहाँ पे मेंशन किया गया, इसे भी हम यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे डायरेक्ट बताया गया कि अगर आपके पास जेआरएफ है तो यहाँ पे आप सेवेंटी मार्क्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आपका थर्टी नंबर का जो इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपके पास जेआरएफ है सेवेंटी मार्क्स आपको मिलेंगे और थर्टी नंबर का इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। तो यहाँ पे ये कैटेगरी हो जाएगी जेआरएफ क्वालिफाई कैंडिडेट्स की। इसके साथ यहाँ पे अगर आप जेआरएफ क्वालिफाई नहीं है यानी विदाउट जेआरएफ हैं तो यहाँ पे आपको जो मार्क्स मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पे NET, GATE, GPAT, DBT या फिर बीईटी जस्ट ये कोई एग्जाम क्वालिफाई है तो आपको यहाँ पे डायरेक्ट पचास मार्क्स मिल जाएंगे। और इसके अलावा यहाँ पे आपको जो इंटरव्यू हो थर्टी मार्क्स का कंडक्ट कराया जाएगा। बाकी यहाँ पे बचे बीस परसेंट जो आपके मार्क्स हैं, यानी बीस परसेंट जो वेटेज है वो आपको यहाँ पे जो आपने पोस्ट ग्रेजुएशन पे जो मार्क्स आपने गेन किए हैं उनके आधार पे यहाँ पे आपको ट्वेंटी मार्क्स मिलने वाले हैं। तो ये दोस्तों आपके यहाँ पे हो जाता है। अगर आप यहाँ पे सिर्फ जैसे कि यहाँ पे नेट, गेट या G P A T, D B T, V E T just ये कुछ क्वालिफाई हैं तो ये आपकी एडमिशन सिलेक्शन प्रक्रिया हो जाती है। इसके यहाँ पे हम बात करें अगर आप यहाँ पे नेट और गेट ये जेआरएफ या फिर यहाँ पे कुछ ऐसा एग्जाम क्वालिफाई नहीं है तो यहाँ पे आपका कैसे सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे आपके लिए एक यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पे यूनिवर्सिटी आपके लिए एक एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट कराएगी जिसमें वेटेज आपको जो देखने को मिलेगा वो सेवेंटी परसेंट वेटेज देखने को मिलेगा, यानी सत्तर मार्क्स का आपका एग्जाम होगा और तीस मार्क्स का आपका यहाँ पे इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये तीन कैटेगरी आपके यहाँ पे मेंशन की गई, एक तो यहाँ पे जेआरएफ की है, दूसरी यहाँ पे आपकी नेट की है, तीसरी यहाँ पे अगर आप इनमें जेआरएफ या नेट नहीं है तो आपका यहाँ पे जो कैटेगरी है यानी फाइनल मेरिट लिस्ट कैसे तैयार की जाएगी वो यहाँ पे मेंशन किया गया, तो आप इसे यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आपके यहाँ पे फाइनल मेरिट लिस्ट कैसे तैयार की जाएगी ये पॉइंट्स हो जाता है। इसके यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपकी जो इंटरव्यू से संबंधित है वो पॉइंट्स यहाँ पे दिए गए हैं, तो आप इन्हें रीड कर लीजिएगा। और यहाँ पे हम बात करेंगे आपको कैसे अप्लाई करना है, तो ऑनलाइन आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, आगे हम आपको बताने वाले हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पे आपके हम देखेंगे। तो इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म तीन दो दो हज़ार तेईस से ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है, तब से एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। और अगर हम बात करें इसकी लास्ट डेट की तो यहाँ पे पंद्रह दो दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट, उससे पहले एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर दीजिएगा। एग्जाम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो तीन दो हज़ार तेईस को कंडक्ट कराया जाएगा। डेट ऑफ इंटरव्यू यहाँ पे दोस्तों सभी कैंडिडेट्स का यहाँ पे तीन दो हज़ार तेईस को कंडक्ट कराया जाएगा।
और यहाँ पे हम बात करें आपके इंटरव्यू की, तो यहाँ पे ऑनलाइन या फिजिकल यानी ऑनलाइन या ऑफलाइन आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जा सकता है। इसके बाद यहाँ पे आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। देन यहाँ पे अपना phd में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और phd कंप्लीट कर पाएंगे। बात करें यहाँ पे आपकी जो फीस है वो यहाँ पे, तो यहाँ पे जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स को एक हज़ार रुपये फ़ीस पे करनी है, एससी एसटी कैंडिडेट्स को पाँच सौ और पीडब्ल्यूडी अगर आप हैं तो आपको कोई फ़ीस नहीं पे करनी है। ये लिंक है, आप, आप पेमेंट दिया गया है, तो यहाँ पे जब एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे तभी एप्लीकेशन आप जो फीस है वो भी यहाँ पे पे कर पाएंगे। बाकी यहाँ पे अन्य पॉइंट्स दिए गए हैं, आप रिफंड भी फीस कराना चाहें, एडमिशन ले सकते हैं, कैंसिल कराना चाहें तो यहाँ सारे पॉइंट्स दिए गए हैं, तो आप इन्हें चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस notification में लगभग आपके phd से संबंधित जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो लगभग हो गए हैं। बाकी यहाँ पे आप एप्लीकेशन फॉर्म भरना चाहते हैं तो इन पॉइंट्स को एक बार रीड कर लीजिएगा। हम इसके Official साइट पे चलेंगे, कैसे अप्लाई करना उसे हम देखेंगे। अगर आपको Official साइट का लिंक नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। यहीं पे आप आएंगे तो दोस्तों जो आपका Admission notification है वो यहाँ पे ये मेंशन किया गया, ये लिंक आपको देखने को मिल जाएगा, admission to phd program for the session दो हज़ार बाईस तेईस जनवरी एंड फेब दो हज़ार तेईस इनटेक। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुलेगा, जहाँ से दोस्तों आप देखेंगे तो ये आपके यहाँ पे प्रोस्पेक्टस मेंशन किया गया जो मैंने अभी डिस्कस किया। इसके अलावा यहाँ पे ये लिंक दिया गया है, link for apply for the admission. तो ये यहाँ पे लिंक दिया गया, इस पर आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। एडवर्टीजमेंट अगर आप रीड करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। hindi में दिया गया है, पंजाबी में और इंग्लिश में भी दिया गया है। तो आप जिस भी लैंग्वेज में सूटेबल हैं आप यहाँ से उसे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर हम बात करें ऑनलाइन की तो यहाँ पे ये लिंक दिया गया है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ से आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक और नया पेज खुलेगा, जहाँ से दोस्तों आपको जो notification है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने का, तो ये यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का एक लिंक दिया गया है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म यानी रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपकी कुछ पर्सनल डिटेल्स मांगी गई हैं, उनको आपको फिल करना है। देन यहाँ पे आपको कैप्चा फिल करना है और रजिस्टर यहाँ पे हो जाना है। रजिस्टर होने के बाद यहाँ पे आप अपने आप को लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म पूर्ण रूप से ओपन हो जाएगा। उस एप्लीकेशन फॉर्म को आप कंप्लीट कर सकते हैं। जब यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करिएगा तो जितनी भी आपने यहाँ पे डिटेल्स दी उन्हें एक बार अच्छे से चेक कर लीजिएगा, देन फाइनल सबमिट कर दीजिएगा। किसी प्रकार की क्वेरी है तो यहाँ पे नंबर्स और ईमेल आईडी दी गई, उन पे अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर अपना क्वेश्चन आप हमें comment बॉक्स में पूछ पाएंगे। तो ये दोस्तों आपका यहाँ पे phd admission notification था जो Central University of Punjab की तरफ से आवेदन पत्र मांगे गए हैं। बहुत ही बेहतरीन विश्वविद्यालय, एलिजिबिलिटी रखते हैं तो यहाँ पे आप जरूर आवेदन कीजिएगा। लेकिन यहाँ पे अप्लाई करने से पहले जो भी इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है फिर अन्य पॉइंट्स दिए गए उन्हें एक बार आप चेक कर लीजिएगा, देन एप्लीकेशन फॉर्म आप भर दीजिएगा। तो दोस्तों इस Video में लगभग आपके phd से संबंधित सारे पॉइंट्स हो गए, तो हम Video को यहाँ पे समाप्त करेंगे। Video अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन दोस्तों जरूर प्रेस कीजिए जिससे कि Video की लेटेस्ट notification सबसे पहले आपको मिले। मिलेंगे ऐसे एक अन्य phd की जानकारी के साथ अपनी नेक्स्ट Video में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।